नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज के इस एपिसोड में डिस्कस करने वाले हैं tata motors स्टॉक के बारे में। tata motors के हमने कहे थे कि 1015 और 1035 एक कंसोलिडेट रेजिस्टेंस जोन है और रियल ट्रेंड 1035 के ऊपर ही दिखेगा। जब तक इस लेवल को ब्रेकआउट नहीं करे, स्टॉक एक रेंज में कंसोलिडेट है और ऐसे जोन में जो एफएनओ ट्रेडर हैं या फिर जो कैश में शॉर्ट टर्म ट्रेडर होते हैं उनको इग्नोर करना चाहिए। आखिर हमने ऐसे कहा था, उसकी एक्यूरेसी को अगर आप देखें तो यहाँ समझेंगे कि जो बाजार है, जो ऑटो सेक्टर के स्टॉक हैं एज लाइक आइचर मोटर्स, यहाँ देखेंगे आइचर मोटर्स जो है आज सिक्स परसेंट की तेजी में ट्रेड कर रहा है। जो एम एन एम है वो three percent, Hero motor one percent, Maruti more than three percent, जबकि tata motors जो है वो काफी नैरो रेंज में कंसोलिडेट करते दिख रहा है। और यहां से आप समझ सकते हैं कि बाजार के इतने स्ट्रांग होने के बाद, इसके सेक्टर के इतने स्ट्रांग होने के बाद भी ये स्टॉक लेस देन वन परसेंट के ट्रेंड में है। इसका मतलब है कि इसके स्ट्रेंथ काफी वीक है। आगे के ट्रेंड और न्यूज को समझे इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन कर लेंगे। कुछ बड़े अपडेट्स हमने देखे जहां कंपनी के डोमेस्टिक प्रोडक्शन और जो एक्सपोर्ट्स के डाटा रहे थे वो कंपनी ने डिक्लेयर करा और ये ऑलरेडी हमने डिस्कस कर रखा है। इसके अलावा देखेंगे तो कुछ बहुत बड़े अपडेट्स नहीं दिखे हैं। अगर यहाँ वॉल्यूम देखेंगे तो लगभग थर्टी लाख के वॉल्यूम पे ट्रेड कर रहा है और thirty lakh is a very nominal volume for Tata Motors. Tata Motors जैसे स्टॉक के लिए thirty lakh is a very low volume stock. अब यहाँ एक बार चार्ट को देखें तो हमने क्या कहा, यहाँ से ट्रेंड कंटिन्यू, इसको सपोर्ट लिया। अब जब तक इस रेजिस्टेंस को वन जीरो थ्री फाइव को ब्रेकआउट नहीं करे, आप one zero nine zero, eleven sixty या फिफ्टीन हंड्रेड जैसे लेवल्स एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं, क्योंकि पूरा ये एक रेंज है बिटवीन नाइन एट्टी टू वन जीरो फाइव, ये रेंज है नाइन एट्टी टू वन जीरो थ्री फाइव। इस जोन में बिल्कुल इग्नोर करना चाहिए। जो ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं वो नाइन एट्टी के एसएल को लगा करके लॉन्ग रह सकते हैं, फ्रेश लॉन्ग वाले इस लेवल को रुकेंगे और वीकनेस इस समय नहीं दिख रहा है, रियल वीकनेस नाइन फिफ्टी फाइव के नीचे दिखेगा। जब तक ये लेवल सेफ है तब तक stock slow and steady consolidate upper side के ट्रेंड ही विजिबल हो रहे हैं।